आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे चैनल में। कैसे हैं आप? मैं तो ठीक हूँ और आशा करती हूँ आप सब लोग भी ठीक होंगे। आज का जो डिज़ाइन है बिल्कुल अलग सा है, यूनिक सा है। इसको हम बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ Cardigan में डाल सकते हैं, जैकेट में डाल सकते हैं। अगर आप जेंट्स के स्वेटर या जर्सी बनाना चाह रहे हैं तो उसमें भी डाल सकते हैं। कलर कॉम्बिनेशन आप अपने पसंद का रखना, मैंने अपनी पसंद का लिया है जो बच्चों के अकॉर्डिंग लिया है। चलिए चलते हैं अपने डिज़ाइन की तरफ। ये देखिएगा, यहाँ मैंने व्हाइट कलर से कुछ फंदे डाल लिए अपने। जो डिज़ाइन है मेरा आठ आठ फंदों के मल्टीपल चलेगा और पांच फंदे इसमें हमारे एक्स्ट्रा होने चाहिए, तभी हमारा डिज़ाइन ये अच्छे से एडजस्ट होगा। अब ये डिज़ाइन की फर्स्ट रो है और फर्स्ट रो में इसमें फर्स्ट, सेकंड और थर्ड तीनों रो में वाइट कलर से सीधी सीधी और उल्टी साइड से उल्टी बना के कंप्लीट करूँगी। तीन रो, सीधी साइड से सीधी और उल्टी साइड से उल्टी। चलिए बना लेते हैं तीनों रो को, उसके बाद हम फिर आपको मिलते हैं अपने सेकंड कलर के साथ। अब देखिएगा यहाँ पे उल्टी साइड से हम इसको उल्टा उल्टा बनाएंगे, इसी तरह से सीधी साइड से सीधा बनाएंगे। चलिएगा बना लेते हैं तीनों रो को, उसके बाद मिलते हैं। ये देखिएगा तीन रो बना चुके हैं। अब इसकी फोर्थ रो है और फोर्थ रो हम रेड कलर से बनाएंगे। आप अपनी पसंद का कलर लेना, मैंने अपनी पसंद के लिए है। ये देखिएगा इस तरह से रेड कलर के बाद हम इसमें पूरी रो उल्टी उल्टी बना के कंप्लीट करेंगे और ये मेरे डिज़ाइन की फोर्थ रो है। चलिएगा बना लेते हैं इसको। ये देखिएगा अब ये डिज़ाइन की फिफ्थ रो है। पहला फंदा इसमें मेरा एक्स्ट्रा है तो इसको मैं सीधा ही बना लूँगी। उसके बाद तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे बनाए, धागा अपनी तरफ लेके आएंगे। पांच फंदे हम इसमें उल्टे बनाएंगे, एक दो तीन चार और ये पाँच। यही आठ फंदे हैं हमारे जो पूरी रो में भी रिपीट होंगे। तीन, पांच उल्टे बनाए, तीन फंदे सीधे बनाए, फिर से हम पांच फंदे अपने उल्टे बनाएंगे, एक दो तीन चार और ये पाँच। धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक दो दो और ये तीन, एक फंदा सीधा बनाएंगे। ये लास्ट फंदा है हमारा, इसको भी सीधा ही बना लेंगे। ये देखिएगा इस तरीके से तीन फंदे सीधे बनाए, पांच फंदे उल्टे बनाए, तीन फंदे सीधे बनाए, पांच फंदे उल्टे बनाए, तीन फंदे सीधे बनाए और ये एक्स्ट्रा फंदा भी हमने सीधा बनाया। अब इसकी ये डिजाइन की हमारे सिक्स रो है और सिक्स रो हम अपनी वाइट कलर से बनाएँगे। पहला फंदा सीधा बना लूँगी, तीन फंदों को स्लिप करूँगी, एक, दो और ये तीन। आगे के पांच फंदे हम बनाएंगे, एक, दो और ये तीन, चार और ये पाँच। तीन फंदे स्लिप करेंगे, एक, दो, तीन। आगे की पांच फंदे बनाएंगे। इसी तरह से करते हुए पूरी रो को भी अपने कंप्लीट करेंगे। चलिएगा बना लेते हैं पूरी रो को इसी तरीके से। अब ये डिजाइन की सेवन्थ रो है और इसको भी हम इसी तरीके से बनाएंगे। तीन फंदे को स्लिप करेंगे, बीच के फंदे बनाएंगे और पूरी रो को भी कंप्लीट करेंगे ये इस तरीके से। चलिएगा कर लेते हैं इसको पूरी रो को इसी तरह से बनाते हुए कंप्लीट। ये देखिएगा ऐसे। अब ये डिजाइन की मेरे एट रो है और एट रो भी हम इसी तरह से बनाएंगे। तीन फंदों को स्लिप करेंगे और पांच फंदों को बनाएंगे। चलिएगा फटाफट से बनाते हैं ये पूरी रो अपनी, ये इस तरीके से। अब ये देखिएगा यहाँ पे ये हमारे डिजाइन की नाइन्थ रो है। पहले वाले इस वाले फंदे को हम पहले वाले की जगह लेके आएंगे यहाँ पे और वाइट कलर से ही हम बनाएंगे ऐसे। फिर एक फंदा ये वाइट वाला बनाएंगे, जो ये बीच वाला फंदा है इसको भी हम सीधा ही बना लेंगे ऐसे। इसको पलटेंगे यहाँ पे, इसको यहाँ पे लेके जाएंगे और इसको यहाँ पे लेके जाएंगे ऐसे। एक, दो, तीन, तीन फंदे बनाएंगे। फिर से यहाँ हम ऐसे ही करेंगे, इन दोनों फंदों के पलट करेंगे। यहाँ पे पहले वाला लेके आएंगे, ये यहाँ पे बनाएंगे। बीच में जो हमारा फंदा रेड है इसको हम रेड ही बना, वाइट ही बनाएंगे, ये ऐसे, ठीक है। इसको यहाँ पलट लेंगे, वाइट वाला पहले लाएंगे, रेड वाला पीछे लेके जाएंगे ऐसे। और इसी तरह से हम पूरी रो कंप्लीट करेंगे अपनी। ये यहाँ पे इन फंदों की हमें यहाँ पे पलट करनी है और ये वाला सीधा बना लेंगे, इसको यहाँ पे लेके जाएंगे और इसको यहाँ पे। ये नाइन्थ रो हमारी कंप्लीट होगी। ये देखिएगा इस तरीके से। अब इसकी ये टेंथ रो है डिजाइन की, टेंथ रो पूरी उल्टी उल्टी जाएगी हमारी और अलेवेंथ रो बिल्कुल सीधी सीधी। दोनों रो को बना लेते हैं, फिर हम आपको मिलते हैं। ये देखिएगा, ये मेरा यहाँ पे बारह रो बन के कंप्लीट होगी। अब यहाँ से हम अपना ग्रीन कलर लगाएंगे। ग्रीन कलर के साथ हम इसमें आठ रो बनाएंगे, क्योंकि ये जो स्टार्टिंग वाली रो है हमारी तीन, ये नहीं बनेंगी इसमें, ठीक है। चलिएगा बनाइएगा और ये इसका फाइनल लुक इस तरह का आएगा,
बन के कुछ इस तरह का लगा है। अगर आपको ये मेरी डिज़ाइन पसंद आई हो या आपको मेरे बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.